कि आपको लग रहा है कि कोई अंडू का ऑप्शन हमें नजर आया अदालत के रस्ते सुप्रिम कोट में आपका स्टैंड क्या है हमारा स्टैंड यही है कि पांच अगस्त को जो हुआ सरासर गैर कानूनी है कि आपका एक ट्वीट भी आया जिसमें आपने कहा कि आप यूनिन टेरिटिरी में एलेक्शन नहीं लड़ें कुमू कश्मीर रियास्त का चीफ मिनिस्टर रहा हूं मैं यहां के यूटी के एलेक्शन लड़ने के लिए तयार नहीं कोई कम्यूनिकेशन उनके साथ हुई है क्योंकि कुछ लीडरान उनके भी रिया हो चुकी है फिलाल नहीं क्योंकि उनके सदर अभी बंद हैं जल्दी निकल आएं तो फिर जरूर जो मौझदा डिस्पेंशन है पूरे मुलक के अंदर इसका कितना फ्यूचर आप देख रहे हैं चार साल में क्या कोई लीडर पैदा होगा या तयार होगा जो के अगले एलेक्शन में मोधी सहाब का मुकाबला कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे मैं कहनी सकता हूँ